अस्सलामुअलैकुम, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ kathal ki sabji, जो मैं बहुत ही सिंपल तरीके से बनाऊँगी। आप मेरी वीडियो को शुरू से एंड तक ज़रूर देखिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए हम कैसे बनाते हैं तो आपके साथ शेयर करते हैं।
यहाँ पे मैंने आधा kilo kathal लिया था। कटहल को इस तरह से काट लिया, इनके बीजों को छील के इस तरह से काट लिया है। इसको हमने वॉश भी कर लिया है। इसको बनाने के लिए हमने एक प्याज बारीक काट लिया है और एक टमाटर लिया है और छः से सात hari mirch हम इसको कढ़ाई में बनाएंगे। कढ़ाई हमने गैस पे रख दी है और कढ़ाई गर्म होगी, इसमें sarson ka oil डाल दिया है हमने। ऑयल गर्म होने हो गया है तो हम इसमें एक चम्मच ज़ीरा डालेंगे और जो हमने बारीक प्याज काट के रखा था वो हम इसमें ऐड कर देंगे और इसको हम फ्राई करेंगे, लाइट गोल्डन करेंगे हम इसको। तो ये लाइट गोल्डन हो गया, हम इसमें tamatar ऐड कर देंगे, इसको भी हम मिक्स कर लेंगे। hari mirch ऐड कर देंगे, इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, भुनाई कर लेंगे अच्छे से। एक चम्मच हम इसमें adrak lesson ka paste लेंगे, इसको भी मिक्स कर लेंगे और हम इसकी भी एक मिनट भुनाई करेंगे अच्छे से डाल के। कुछ मसाले लेंगे जिसमें हम एक चम्मच healthy powder, एक चम्मच dhaniya powder और हम यहाँ पे एक चम्मच लेंगे garam masala powder और नमक टेस्ट अकॉर्डिंग लीजिएगा आप लोग। इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो माशाल्लाह से हमने मिक्स कर लिया। तो जो kathal काटा था वो इसमें ऐड कर देंगे और इसको अच्छे से हम भुनाई करेंगे। छः से सात मिनट हम इसको भुनाई करेंगे। तो माशाल्लाह से हमने इसकी अच्छे से भुनाई कर ली है, छः से सात मिनट। हमने इसमें ऑयल ज़्यादा नहीं लिया है, आप चाहें तो ऑयल और भी ले सकते हैं, थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमने ज़्यादा पानी नहीं लिया, थोड़ा ही लिया है और इसको हम दस मिनट के लिए बंद करके कुक करेंगे। तो दस मिनट हो गए हैं माशाल्लाह से, इसको खोल के देखते हैं।
अभी हम इसको और बनने देंगे। दस मिनट बाद फिर खोल के देखेंगे। तो माशाल्लाह से तैयार हो गया है। इसको हम एक बार देखते हैं कि ये गला है या नहीं। तो माशाल्लाह से अच्छे से गल भी गया है। इसमें हमने जो धनिया काट के रखा था वो भी हम इसमें डाल देंगे और इसको थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। अभी गैस का फ्लेम हमने ऑफ़ नहीं किया है। अब यह, अब गैस का फ्लेम हम ऑफ़ कर देते हैं और माशाल्लाह से तैयार हो गया है kathal ki sabji. अगर आपको रेसिपी पसंद आई हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए मेरी वीडियो को।